हे गाइस, ये सेटअप थोड़ा नया बनाने की कोशिश करी है। अगर ये फॉर्मेट सेट हो जाता है ना तो मज़ा आ जाएगा। मे बी ये तीसरा राउंड है चेकिंग करने का कि फ्रेम सही आ रहा है कि नहीं आ रहा। हर बार फाइनल फ्रेम बोलकर आ जाता हूँ मैं चेक करने, और अब जाके शायद हो सकता है मुझे मिल जाए। तो दोस्तों Akelli movie आ चुकी है थिएटर के अंदर, जो एक survival और थ्रिल मूवी है, जिसे लीड रोल में प्ले किया है नुसरत मैम ने। और सच बता रहा हूँ, Akelli movie को मैं अकेला देखने गया था थिएटर के अंदर और अकेला ही देख के आना पड़ा क्योंकि कोई आया ही नहीं था। और यहाँ तक कि मेरे यार दोस्त ने भी इस मूवी के लिए मुझे डक दे दिया। तो कैसी है ये मूवी, आइए बात करते हैं। वेल, एंटरटेनमेंट के मामले में लगा ना पाए तुम्हें कोई चेपी, इसलिए बार बार ऑनेस्ट review देने आएगा तुम्हारा भाई JP. पहले बात कर लेते हैं इस मूवी की थोड़ी सी स्टोरी की। तो हाँ भाई, हो सकता है इसमें स्पॉइलर भी हो, तो आगे संभल कर चलना। स्टोरी एक पंजाबी लड़की की जिसको इंडिया के अंदर कहीं जॉब नहीं मिल रही है और उसके ऊपर भारी लोन है जिसे वो जल्दी से जल्दी चुकता करना चाहती है, जिसके लिए वो बाहर देश में काम करना चाहती है ताकि वो ज्यादा पैसे कमा के उस लोन को जल्दी से जल्दी चुकता कर सके। पर बाहर भी उसे एक ही जगह जॉब मिलती है, वो भी इराक में। समझ रहे हो ना स्टोरी कैसे लिखी गई है। अब लड़की उस जॉब को ले लेती है और इराक चली जाती है जॉब करने के लिए। पर वहां पर कुछ दिन बिताने के बाद, कुछ लव ट्रायंगल करने के बाद वहां के माहौल चेंज होने लग जाते हैं। यानी वहां के जो भी लोग हैं, उग्रवादी, अलवादी, आतंकवादी, वो अपने देश पे ही कब्जा करने लग जाते हैं, जिसकी वजह से काफी सारे सिटीजन और वो लड़की फंस जाती है। अब पूरी कहानी इसी पे बेस है, वो लड़की कैसे सरवाइव करके कैसे इंडिया वापस आती है और इंडियन गवर्नमेंट उसमें उसकी क्या मदद करती है, जिसे जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। जरूरत से ज्यादा थोड़ी ना बताऊंगा ताकि आपका मजा किरकिरा हो जाए। कुल मिला के अभी से मैं ये बात साफ कर देता हूँ, ये मूवी वन टाइम वॉच है। सिर्फ नुसरत मैम ही इस मूवी के अंदर अकेली आपको देखने को मिलेंगी और उनकी एक्टिंग पर जो उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से निभाया भी है। मूवी के अंदर लगभग आपको दो या तीन ही सॉन्ग सिर्फ सुनने को मिलेंगे जो काफी अच्छे हैं और सुनने में अच्छे भी लगते हैं। बात करें मूवी की पहले पॉजिटिव चीजों की, तो मैं आपको बता दूं नुसरत मैम के अलावा भी इस मूवी के अंदर कुछ एक्टर ने बहुत ज्यादा अच्छी एक्टिंग करी है, जिनके ऊपर कैमरे का ज्यादा फोकस ना होते हुए भी वो कैमरे में अच्छे खासे शाइन कर रहे थे। जैसे फिल्म के अंदर एक छोटा विलन, फिर उससे बड़ा विलन, फिर उससे बड़ा विलन। साथ ही मूवी में कुछ उफ कर देने वाले सीन, लाइक आप किसी से बचकर कार में भाग रहे हो और अचानक से कार खराब हो जाए, फिर अचानक से ठीक हो जाए और वो बंदा आपके पीछे पड़ा हो, फिर अचानक से कार दोबारा गड्ढे में या बंद पड़ जाए, फिर अचानक से वहां से निकाल पाओ आप। ये जो एक भागम भाग वाली दौड़ पीछे है ना, ये आपको एक थ्रिल मूवमेंट दे जाती है अच्छी खासी। इससे ज्यादा अच्छी बात है मैंने इस मूवी के अंदर नोटिस नहीं करी। अब बात कर लेते हैं इस मूवी के कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की। मुझे इस मूवी की राइटिंग में काफी कमी लगी, जैसे कि राइटर ने यह चीज डिफाइन ही नहीं किया कि उसे इंडिया के अंदर जॉब क्यों नहीं मिल पा रही है और उसे बाहर ही क्यों जाना है, और जाना भी है तो इतने सारे देश होने के बाद भी इराक में ही सिर्फ उसे जॉब मिल पाती है। एंड मूवी के अंदर काफ़ी सारी सिचुएशन ऐसी थी जो बहुत ज़्यादा कठिन लग रही थी, पर उन्होंने उसे बड़े चुटकियों से आसान कर दिया। खैर मैं आपको बता दूं, मूवी वन टाइम वॉच है और इस मूवी को आप फैमिली के साथ देख सकते हैं। मूवी के अंदर कुछ भी ऐसा अल्टीमेट या न्यूडिटी नहीं है, पर हाँ मैं ये कहूँगा बच्चे इससे दूर रहें। ऑल ओवर मूवी का डायरेक्शन जो मुझे समझ में आया वो अभी हाल ही में आई फिल्म कुछ ऐसी है ना, जैसे द कश्मीर, द केरला, ऐसी मूवी से प्रेरित होकर ऐसा लग रहा है इस मूवी को बनाया गया है और दर्शकों के सामने रखा गया है, जिसके अंदर वो लगभग कामयाब हो पाए, प्रॉपर नहीं, क्योंकि स्टोरी की राइटिंग में काफी कमी देखने को मिलती है। साथ में मैं यही कहना चाहूंगा, कुछ लोगों को ये हो सकता है मूवी काफी पसंद आए और कुछ लोगों को नहीं, पर जिस थिएटर में मैं गया वो थिएटर तो पूरा खाली पड़ा था। क्यों ये मुझे समझ नहीं आया। हो सकता है जहां ये गदर टू, ओ एम जी टू और हाल ही फिलहाल में आई ड्रीम गर्ल टू जैसी मूवीज धूम मचा रही हैं, उस बीच कहीं ये मूवी अकेली रह गई, ऐसा हो सकता है। ऑल ओवर मैं इस मूवी को देता हूँ फाइव में से थ्री स्टार। साथ ही हमारे सोशल मीडिया पे हमें फॉलो कर लेना, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय। और हाँ, पिक्चरों के प्रति थोड़ी लालच तो जरूरी है। बाय।